अपनी बात की शुरुआत एक बहुत ही प्यारी घटना से करना चाहूँगा। एक युवक जो एक रास्ते से दूसरे रास्ते की ओर जा रहा था, जाते जाते उसे प्यास लगी और प्यास लगी तो पास में ही देखा कि कुआँ है, वो कुएँ के पास पहुँचा। कुएँ के पास बाल्टी भी रखी हुई थी, कुएँ में झांका तो देखा कुएँ में पानी भी है और वो जैसे ही उसने बाल्टी उठाई कुएँ में डालने के लिए, तभी उसके मन में आया, अरे अरे अरे, मैं अपने हाथों से, मैं अपने हाथों से कुएँ में बाल्टी डालकर पानी पीऊं, ये मेरे लिए शोभा की बात नहीं है। और वो युवक वहीं पर बैठ गया। थोड़ी देर के बाद एक दूसरा युवक जिसको प्यास लगी हुई थी, वो भी कुएँ पर आया और उसने भी बाल्टी देखा, कुएँ में पानी को देखा और जैसे ही वो बाल्टी कुएँ के अंदर डालने वाला था, तभी वहां पर बैठा हुआ एक युवक नजर आया। उसने पूछा, क्या बात है, तुम यहाँ पर क्यों बैठे हो? तो उस युवक ने कहा कि मुझे प्यास लगी है और मैं पानी पीना चाहता हूं, तुम पानी भरो और मुझे पिला दो। तो उस युवक ने पूछा, अरे बड़ी गजब की बात है, जब पानी है, बाल्टी है, तो तुम खुद क्यों नहीं पी रहे हो? तो उसने कहा कि मैं अपने हाथ से पानी नहीं पी सकता, क्योंकि मैं तो शहजादा हूं, मैं तो शहजादा हूं और शहजादा अपने हाथ से पानी निकाल कर नहीं पीता है। और जैसे ही दूसरे युवक ने ये सुना कि उसने भी बाल्टी को छोड़ दिया और वो भी उसके पास जाकर के बैठ गया, तो पहले वाले को बड़ा आश्चर्य हुआ कि तुम यहाँ क्यों बैठे हो, पानी पियो और मुझे भी पानी पिलाओ। तो दूसरे युवक ने कहा कि भैया, जैसे तुम शहजादे हो वैसे मैं भी नवाबजादा हूँ, मैं भी अपने हाथ से पानी नहीं पीता हूँ। और वो भी युवक वहां पर बैठ गया। थोड़ी देर के बाद एक तीसरा युवक आया, उसको भी प्यास लगी हुई थी, वो भी कुएं के पास आया और उसने भी बाल्टी को देखा, पानी को देखा और जैसे ही बाल्टी कुएं के अंदर डालने वाला था ही कि उसने दो बैठे युवकों को देखा तो पूछा, अरे तुम यहाँ पर क्यों बैठे हो? तो फिर उन युवाओं ने क्या कहा, एक ने कहा मुझे प्यास लगी है लेकिन मैं शहजादा हूँ, अपने हाथ से पानी नहीं पीता हूँ। दूसरे ने कहा मैं नवाबजादा हूँ, मुझे भी प्यास लगी है लेकिन मैं भी अपने हाथ से पानी नहीं पीता हूँ। जैसे ही वो तीसरे युवक ने ये सुना तो पता नहीं उसने भी बाल्टी को छोड़ दिया और वो भी वहाँ पास में आकर के बैठ गया। दोनों ने पूछा, अरे क्या बात है, तू यहाँ पर क्यों बैठा है, पानी निकाल, तू भी पियो और हमें भी पिला। तो तीसरे ने कहा, जैसे तुम नवाबजादे हो, तुम शहजादे हो, वैसे मैं अमीर ज़्यादा हूँ, मैं भी अपने हाथ से पानी निकाल कर नहीं पी सकता हूँ। और वो भी वहां पर बैठ गया। तीनों को प्यास लगी हुई है लेकिन कोई भी पानी निकालने के लिए तैयार नहीं है। पानी ना तो पीने के लिए तैयार है ना पिलाने के लिए तैयार है। तभी देखा कि थोड़ी देर बाद एक चौथा युवक आया।
उसको भी प्यास लगी हुई थी और उसने भी बाल्टी को उठाया और कुएं में वो डालने वाला ही था कि उसने तीन युवकों को देखा तो पूछा, अरे क्या बात है, यहाँ पर क्यों बैठे हो? तो फिर उन युवाओं ने क्या कहा कि हमें प्यास लगी है, तुम इस बाल्टी को कुएं में डालो, पानी निकालो, तुम भी पी लो और हमें भी पिला दो। उसे ये सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ कि बड़ी गजब की बात है, प्यासे हो, कुआं पास में, बाल्टी पास में, पानी भी है और प्यासे यहाँ पर बैठे हो। पूछा क्यों? तो फिर वही जवाब, एक ने कहा मैं शहजादा, दूसरे ने कहा मैं अमीर ज़्यादा, तीसरे ने कहा मैं नवाब ज़्यादा। पता नहीं उस चौथे युवक को क्या हुआ, उसने बाल्टी पानी के अंदर डाली, पानी निकाला, पानी पिया और जो बचा हुआ पानी था वो उसने वापस कुएं के अंदर डाल दिया। तो उन तीन युवक ने, अरे ये तूने क्या कर दिया, पानी निकाला था, हमें प्यासे, हमें भी तो पानी पिला। तो उसने कहा मैं तुम्हें पानी नहीं पिला सकता। उसने पूछा क्यों? तो उसने कहा जैसे तुम शहजादे हो, तुम अमीर जादे हो, तुम नवाब जादे हो, वैसे मैं हराम जादा हूं, मैं केवल पानी पीता हूं, दूसरों को पानी नहीं पिलाता हूं। कहने का मतलब इंसान का जो सबसे बड़ा दुश्मन, जो उसके विकास में बहुत बड़े रोड़े अटकाता है, और वो है उसके जीवन में पड़ने वाला आलस। आलसी व्यक्ति कभी भी अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ सकता है, न तो वो खुद आगे बढ़ता है, न ही दूसरों को आगे बढ़ाने में सहयोगी बन पाता है। इसलिए भगवान श्री महावीर ने कभी अपने शिष्यों को कहा था, ना लस्येण समम सुखम, यानी आलसी कभी सुखी नहीं हो सकता। आलसी कभी सुखी नहीं हो सकता, न तो वो खुद सुखी हो सकता है, न ही दूसरों को सुख पहुंचा सकता है। अगर हम अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमें सोचना होगा कि हमारे जीवन में कहीं आलस्य तो नहीं है, कहीं हमारे जीवन के विकास में हमारा आलस्य हमारा शत्रु बनकर हमारा रोड़ा तो नहीं बना हुआ है। अगर हम अपने जीवन में तरक्की करना चाहते हैं तो हमें देखना होगा कहाँ कहाँ हम आलस खाते हैं, किस किस क्षेत्र में हम आलस खाते हैं और कैसे हम उस आलस को निकाल करके अपने जीवन में तरक्की के नए आयाम छू सकते हैं। याद रखिएगा, इस दुनिया का नुकसान रिश्वत लेने वालों ने तो कम किया है, लेकिन काम से जी चुराने वालों ने ज़्यादा किया है। काम में जी चुराने वालों ने ज़्यादा किया है, क्योंकि जो रिश्वत खाते हैं वो तो केवल पैसे को बर्बाद करते हैं, पैसे का नुकसान करते हैं, लेकिन जो काम चोर होते हैं वो पैसे के साथ साथ समय को भी बर्बाद कर देते हैं। इसलिए भारत का नुकसान रिश्वतखोरों ने कम किया है और कामचोरों ने ज़्यादा किया है। अगर हर कोई व्यक्ति केवल आठ घंटे भी अगर ईमानदारी से काम कर ले, कितने घंटे? केवल आठ घंटे अगर हम ईमानदारी से काम कर ले, भारत का हर व्यक्ति केवल आठ घंटे अगर ईमानदारी से काम कर ले, तो आने वाले कल में भारत अमेरिका और चीन से भी आगे बढ़ सकता है। तो हमें अपने जीवन में आलस्य को निकालना होगा, आलस्य को भगाना होगा। याद रखिएगा, अगर हम आलस खाते हैं तो इसका मतलब है हम कुंभकर्ण की संतान हैं। क्या कोई कुंभकर्ण की संतान बनना पसंद करेगा? क्या कोई कुंभकर्ण की औलाद बनना पसंद करेगा? याद रखिएगा, जो सोता है वो कुंभकर्ण होता है, जो जगता है वही महावीर होता है। जो सोता है वो कुंभकर्ण होता है और जो जगता है वो महावीर होता है। हमें कुंभकर्ण की संतान नहीं, हमें तो महावीर की संतान बनना है, हमें महावीर की संतान बनना है। याद रखिएगा, आलस्य खाना तो आत्महत्या करने के समान है। आलस्य खाना तो आत्महत्या करने के समान है। आलस्य तो नरक की ओर ले जाने वाला रास्ता है। इसलिए प्लीज अपने जीवन में इस बीमारी को हटाइए, इस दुर्गुण को हटाइए और अपने जीवन में एक्टिव लाने की कोशिश कीजिए। याद रखिएगा, everything is easy when you are busy. बोल लीजिए, everything is easy when you are busy, nothing is easy when you are lazy. इस दुनिया में आप सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं अगर आप अपने आप को व्यस्त रखते हैं, एक्टिव रखते हैं, और अगर आप आलसी हैं तो इस दुनिया में आप कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अब मैं बताता हूं कि आलस्य का मतलब क्या होता है। आलस्य का मतलब होता है कि क्षमता होते हुए भी काम नहीं करना, क्षमता होते हुए भी काम नहीं करना, उसी को आलस्य कहा जाता है। काम से जी चुराना, उसे ही आलस्य कहा जाता है। टालम टोल करना, इसे आलस्य कहा जाता है। और नंबर तीन, बेहतर ढंग से काम न करना, ये भी आलस्य का ही सूचक हुआ करता है। तो नंबर एक, नंबर एक काम नहीं करना, नंबर दो टालम टोल करना, और नंबर तीन बेहतर ढंग से काम नहीं करना। तो अपने जीवन में इन तीन चीजों को हटाइए। याद रखिएगा, आलस्य खाना अच्छा तो लगता है, आलस्य खाना अच्छा तो लगता है, पर उसका कोई परिणाम नहीं आता है। खाली बैठना है, सोफे पर बैठना है, कुर्सी पर बैठना है और बातें करना है, अच्छा तो बहुत लगता है। खाली बैठना अच्छा बहुत लगता है, बातें करना अच्छा बहुत लगता है, लेकिन उसका कभी कोई परिणाम नहीं आता है, उसका परिणाम कभी अच्छा नहीं आता है। इसलिए प्लीज अपने जीवन से इस चीज़ को हटाइए। एक बार क्या हुआ, एक गुरु और शिष्य एक झोपड़ी में सोए हुए थे और तभी गुरु की आंख खुली तो देखा कि झोपड़ी का दरवाजा खुला हुआ ही था। तो गुरु के मन में आया कि शिष्य को सीधा कहूँगा तो वो नाराज हो सकता है कि खड़ा होकर के ये दरवाजा बंद कर दे। तो गुरु ने सोचा क्या करूं क्या करूं क्या करूं। तभी गुरु ने शिष्य कहा, अरे अरे देख बाहर बारिश तो नहीं आ रही है, देख बाहर बारिश तो नहीं आ रही है। मन में आया कि जैसे ये बारिश देखने के लिए खड़ा होगा तो मैं कह दूंगा सोने से पहले दरवाजा भी बंद कर दे। तभी शिष्य ने सोए सोए कहा, गुरुजी गुरुजी बाहर बारिश नहीं आ रही है। गुरुजी ने पूछा, अरे सोए सोए कैसे बता रहे कि बारिश नहीं आ रही है? कि गुरुजी गुरुजी अभी बाहर से एक बिल्ली आई थी, मैंने उसकी पीठ पर हाथ फेरा तो देखा उसकी पीठ एकदम सूखी हुई थी, इसलिए बाहर बारिश नहीं आ रही है। गुरुजी को लगा कि ये चेला तो बड़ा धुरंधर है। फिर थोड़ी देर के बाद फिर गुरु ने कहा, अरे बेटा बेटा ये देखिए जो लाइट जल रही है ना, इस लाइट को बंद कर दे, लाइट आंख पर आ रही है, नींद बरोबर नहीं आ रही है। मन में आया कि जैसे ये लाइट बंद करने खड़ा होगा तो मैं कह दूंगा दरवाजा भी बंद कर दे। चेले ने कहा, गुरुजी गुरुजी आप करवट को बदल लीजिए ना, लाइट अपने आप ही बंद हो जाएगी। गुरु को लगा कि ये चेला मानने वाला नहीं है, बड़ा आलसी है। फिर गुरु ने कहा, बेटा सीधा ही कह दिया, बेटा खड़ा हो जा और ये दरवाजा बंद कर दे, ये दरवाजा बंद कर दे। तो शिष्य ने कहा कि गुरुजी गुरुजी दो काम तो मैंने कर दिए, एक काम आप ही कर दीजिए। हमारे घर में भी हमारे बच्चे ऐसे ही हमारे सामने पेश आते हैं। हमारे बच्चे आलसी टट्टू होते जा रहे हैं। प्लीज अगर हमारे जीवन में आलस्य है तो हमें उसे भी हटाना है, और हमारे बच्चों के जीवन में आलस्य है तो उसे भी हटाने के लिए हमें प्रयास करना है। दो चोर बैंक में गए चोरी करने के लिए और पुलिस आई और उनको पकड़ लिया गया, वो उनको जेल में डाल दिया गया। कोर्ट में उनको पेशी हुई, जज के सामने उनको पेश किया गया। जज ने पूछा कि अरे बैंक में चोरी की ये तो समझ में आता है, लेकिन तुम पकड़े कैसे गए? तो चोरों ने कहा क्या बताऊं, बैंक पर लिखा हुआ था कि बैंक छोड़ने से पहले कृपया केस को काउंट करके जाएं, फिर हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी। <laughs> तो उसी को काउंट करने में लग गए और पकड़े गए। तो प्लीज अपने जीवन में आलस्य को भगाइए। याद रखिएगा, जब हम सुबह उठते हैं तो दो काम करते हैं। सुबह उठते हैं तो हम दो काम कर सकते हैं, या तो हम सोए हुए रहें और सपने देखते रहें, या तो हम सोए हुए रहें और सपने देखते रहें, या फिर हम जग जाएं और अपने सपनों को पूरा करने में लग जाएं।
या तो अपने सपनों को देखते रहें या फिर जग कर के सपनों को पूरा करने में लग जाएं। अब सवाल ये आता है कि आलसी होता कौन है? नंबर एक, जो सोचता रहता है, हर समय सोचता रहता है, अरे ऐसा करूंगा, वैसा करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, करता धरता कुछ नहीं है, बस केवल सोचता रहता है, मन के घोड़े दौड़ाता रहता है, ऐसा व्यक्ति आलसी कहलाता है। नंबर दो, जो ये सोचता है अरे मुझसे तो नहीं होगा। क्या सोचता है? मुझसे ये काम नहीं होगा, ऐसा व्यक्ति भी आलसी होता है। तीसरा होता है मेरा तो मूड नहीं है, मेरा तो मूड नहीं है। आजकल बच्चों को कोई भी काम बताओ तो क्या कहते हैं, मेरा तो अभी मूड नहीं है, मम्मी अभी मेरा मूड नहीं है। ये मूड क्या बीमारी है? सोचो अगर आप चौराहे पर खड़े हो और पीछे से एक कुत्ता काटने के लिए आपके पीछे दौड़े तो आप उस समय क्या कहोगे? अरे भी मेरा तो दौड़ने का मूड नहीं है। चौथी आदत है अभी तो मेरे पास टाइम नहीं है। क्या? मेरे पास टाइम नहीं है, बहुत बिजी हूँ। कुछ लोगों का तो ये तकिया कला बन जाता है, मेरे पास तो टाइम नहीं है, मैं तो बहुत बिजी हूँ, मैं तो बहुत बिजी हूँ, मेरे पास तो टाइम नहीं है। ऐसे लोग भी धीरे धीरे आलसी बन जाया करते हैं। तो इसलिए अपने जीवन में इन चार चीज़ों को हटाइए। नंबर एक, सोचते रहना। नंबर दो, मुझसे नहीं होगा। नंबर तीन, मेरा तो मूड नहीं है। और नंबर चार, मेरे पास समय नहीं है। इन चार चीज़ों को हटाइए। याद रखिएगा, आलसी व्यक्ति का न तो भविष्य होता है न वर्तमान होता है। आलसी व्यक्ति का न तो भविष्य होता है न वर्तमान होता है। अरे उसे तो माफ किया जा सकता है जिसने कदम बढ़ाया और असफल हो गया, उसे तो माफ किया जा सकता है जिसने कदम बढ़ाया और असफल हो गया, लेकिन उसको कभी माफ नहीं किया जा सकता जिसने कदम ही नहीं उठाया। जिसने कदम ही नहीं उठाया उसको कभी माफ नहीं किया जा सकता। कभी हमारे कबीरदास जी ने कहा था, काल करे सो आज कर और आज करे सो अब, पल में प्रलय होएगी फिर करेगा कब। पर आलसी लोगों ने इसको उल्टा कर दिया। आलसी लोगों ने इसका क्या कर दिया, आज करे सो काल कर और काल करे सो परसों। इतनी जल्दी क्या पड़ी है, अभी पड़े हैं बरसों। प्लीज अगर आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो इस चीज को हटाइए। अब है कि आलस्य का कारण क्या है। नंबर एक है ज्यादा भोजन। नंबर एक, ज्यादा भोजन। अगर हम बहुत ज्यादा भोजन करेंगे तो क्या प्रमाद आएगा, आलस्य आएगा, कोई काम धाम करने में हमारा मन नहीं लगेगा, क्योंकि हमारी जो सारी एनर्जी है उस भोजन को पचाने में ही लग जाएगी, तो हमारा दिमाग पूरा काम कर नहीं पाएगा। इसलिए ज़्यादा भोजन मत लीजिए। इसलिए तो भगवान श्री महावीर ने कहा था कि आपकी जितनी कैपेसिटी है उससे एक दो कौर कम खाइए। पर हम लोग क्या करते हैं, दो कौर कम खाते हैं कि दो कौर ज़्यादा खाते हैं? मालूम है कि सुबह भी खाना है, दोपहर में भी खाना है, शाम को भी खाना है, लेकिन फिर भी हमारी आदत ज़्यादा खाने की। प्लीज़ अगर आप आलस्य से बचना चाहते हैं तो नंबर एक, जितनी पेट में भूख है उससे थोड़ा सा कम खाइए। और नंबर दो, रुचि नहीं, इंटरेस्ट नहीं। कुछ काम हम ऐसे शुरू कर देते हैं जिसमें हमारा इंटरेस्ट तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम मजबूरी वश उसको किए जाते हैं, किए जाते हैं, किए जाते हैं। तो प्लीज़ अपने जीवन में ये सोचिए कि मैं किस काम में मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट आता है, किस काम को करने में मुझे ज़्यादा रुचि है, ज़्यादा इंटरेस्ट है, किस काम को मैं बहुत अच्छे से करता हूँ, ऐसे काम को आप करने की कोशिश कीजिए। ऐसे काम मत कीजिए कि जिसमें आपके इंटरेस्ट नहीं है, रुचि नहीं है। नहीं तो क्या होगा, दो दिन करेंगे, चार दिन करेंगे, छः दिन करेंगे और फिर उसको छोड़ देंगे। फिर दूसरा काम पकड़ेंगे, फिर उसको छः दिन करेंगे, फिर उसको छोड़ देंगे, फिर तीसरा काम पकड़ेंगे और इस तरह आपकी सारी एनर्जी व्यर्थ हो जाएगी, वेस्ट हो जाएगी। तो नंबर एक ये सोचिए कि मेरा इंटरेस्ट किस में है, मैं किस काम को रुचिपूर्वक करता हूँ, उस काम को कीजिए। और नंबर तीन, और वो है मोबाइल। नंबर तीन क्या है? मोबाइल। मोबाइल ने आज हमको बहुत आलसी बना दिया है। मोबाइल का आविष्कार तो हुआ था समय बचाने के लिए, शक्ति को बचाने के लिए, काम को जल्दी करने के लिए, लेकिन जिस मोबाइल का आविष्कार हमारी शक्ति और समय को बचाने के लिए हुआ था, आज वही मोबाइल हमारी सबसे ज़्यादा समय भी खा रहा है और हमारी सबसे ज़्यादा शक्ति भी खा रहा है। बच्चों को तो देखो तो आजकल हर समय मोबाइल में चिपके हुए रहते हैं, गेम में चिपके हुए रहते हैं, सोशल मीडिया में चिपके हुए रहते हैं, और जो हमारे विकास का आधार था आज वही हमारे पाँव पर कुल्हाड़ी चलाने वाला साबित हो रहा है। तो इतना ज़रूर सोचिए कि मोबाइल का मुझे कितना उपयोग करना है, जितना ज़रूरी हो उतना ही उपयोग करें। मोबाइल का उपयोग समय पास करने के लिए ना करें, मोबाइल का उपयोग समय पास करने के लिए ना करें, मोबाइल का उपयोग समय को सार्थक करने के लिए और अपने जीवन का निर्माण करने के लिए करें। एक बार क्या हुआ, एक यमराज जी धरती पर आए, एक लड़की से कहा तुम्हारा समय पूरा हो गया है, मैं तुम्हें ले जाने के लिए आया हूँ, बोल स्वर्ग में जाना है कि नरक में जाना है? लड़की ने झट से कहा, यमराज जी भले स्वर्ग में ले जाओ कि नरक में ले जाओ, बस मोबाइल और चार्जर दे दो, फिर जहाँ आपकी इच्छा हो वहाँ ले जाओ। अगर हम अपने आलस्य को भगाना चाहते हैं तो उसका एक ही समाधान है, अपने जीवन में एक्टिवनेस ले आइए। क्या ले आइए? एक्टिवनेस ले आइए। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र जी मोदी अगर भारत के प्रधानमंत्री बने हैं तो उसके पीछे केवल उनके भाग्य ने काम नहीं किया है, अगर सबसे ज़्यादा काम किया है तो उनकी एक्टिवनेस ने काम किया है।
आपको मालूम है वो सुबह साढ़े चार बजे जगते हैं और रात को ग्यारह बजे तक लगातार काम करते हैं। इसी एक्टिवनेस ने धीरे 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 उनको शिखर पर पहुंचा दिया। तो अगर हम भी शिखर पर पहुंचना चाहते हैं तो हमें भी अपने जीवन में एक्टिवनेस को लाना होगा और आलस्य को भगाना होगा। एक लड़का हर प्रतियोगिता में प्रथम आता था, हर प्रतियोगिता में प्रथम। उसको अभिमान हो गया कि मैं तो कभी फेल नहीं हो सकता, कभी सेकंड नहीं आ सकता। तो स्कूल में एक प्रतियोगिता का आयोजन हुआ, एक महीने का समय दिया गया कि इस टॉपिक पर आपको लिख करके लेकर के आना है। उसे लड़के को लगा अरे अभी तो एक महीना है, लिख लेंगे लिख लेंगे लिख लेंगे। उसकी बहन ने कहा अरे समय कम है भैया, अच्छी तैयारी कर लो, अच्छी तैयारी कर लो। उसने कहा अभी बहुत समय है, लिख लेंगे लिख लेंगे लिख लेंगे। और स्थिति ऐसी आई कि वो आलस्य खाता गया, आलस्य खाता गया, आलस्य खाता गया। और जब लास्ट में एक दिन बचा तो उसने जल्दी जल्दी में जल्दी जल्दी में जैसे तैसे लिख करके पूरा किया। लेकिन जब रिजल्ट आया तो उसका चेहरा उतर गया। जब रिजल्ट आया तो उसका चेहरा उतर गया, क्योंकि वो फर्स्ट आने की बजाय सेकंड आ गया। उसकी बहन ने उसे कहा, देखा भैया मैंने तुझे कहा था ना कि तू आलस्य मत खा, नहीं तो पीछे रह जाएगा। देख तेरे मित्र ने आलस्य नहीं खाया, वो एक महीने से तैयारी करने में लगा रहा और परिणाम ये आया कि जो हर बार सेकंड आता था वो अपने आलस्य को हटाने के कारण, एक्टिवनेस रखने के कारण वो तो फर्स्ट आ गया, और जो आलस्य खा गया वो फर्स्ट की बजाय सेकंड आ गया। तो प्लीज अगर हम अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो नंबर एक एक्टिवनेस ले आइए। नंबर दो, सुबह योगा जरूर कीजिए। क्या? सुबह पावर योगा, आधा घंटा एक घंटा योगा प्राणायाम ध्यान जरूर कीजिए। इससे आप अपने आलस्य को भगाने में सफल हो जाएंगे, आपके भीतर में एनर्जी का विस्फोट होगा। और नंबर तीन, अपने आप को मोटिवेट कीजिए। नंबर तीन, अपने आप को मोटिवेट कीजिए। मैं चाहूंगा कि ये पांच लाइनें सभी बोलिए, सभी मुट्ठी बांधिए और बोलिए, I am active person, I am active person. Number दो, I am energetic person, I am energetic person. Number तीन, I am successful person, I am successful person. Number चार, I am positive person, I am positive person. Number पांच, I am creative person, I am creative person. जब भी आप सुबह उठें तो ये पांच लाइनें अपने आप से जरूर बोलिए। I am active person, I am positive person, I am powerful person, I am energetic person, I am successful person. जैसे ही आप सुबह ये मुट्ठी बांध करके बोलेंगे तो आपको लगेगा आपके भीतर की पूरी एनर्जी चार्ज हो चुकी है। हम अपने आलस्य को भगाएं और अपने जीवन में एक्टिवनेस लाएं ताकि हम अपने जीवन में खूब आगे बढ़ सकें और सफलता के नए स्वाद चख सकें।